कुछ दिनों पहले तक बिहार की राजनीति के गठबंधन जो है उसका चेहरा कुछ और था, लेकिन हमारे सामने जो आप ये विजुअल देख रहे हैं, इस पोस्टर में जो बिहार का जो गठबंधन बना है सात पार्टियों का, सभी का चेहरा आपको इसमें दिखेगा। देखिए कि रातों रात कैसे सरकार बदल जाती है और रातों रात कैसे गठबंधन बदल जाता है। जो कल तक एक दूसरे को गाली देते थे, आज वो सरकार में आ गए हैं। हालांकि इस इन बात का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि भारत की राजनीति में कोई सिद्धांत और नैतिकता बचा नहीं है कि आप उसकी दुहाई देंगे। 2017 में नीतीश कुमार ने महागठबंधन का मैंडेट लेकर के बीजेपी के साथ मिल गए थे। 2022 में बीजेपी के साथ मैंडेट लेकर के महागठबंधन में मिल गए हैं। चेहरा बदल गया है गठबंधन का। सबसे ऊपर में आप देख रहे होंगे, कोने से स्टार्ट करें तो राबड़ी देवी हैं, सोनिया गांधी हैं, जीतन राम मांझी हैं। जीतन राम मांझी कल तक बीजेपी के साथ थे, यानी एनडीए में थे, अब वो महागठबंधन में आ गए हैं। दीपंकर भट्टाचार्य और डी राजा और या सीताराम येचुरी, ये महागठबंधन में थे। बीच में आप ललन सिंह को देख लीजिए। ललन सिंह कल तक जो है एनडीए में थे और जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं। बगल में लालू प्रसाद यादव का फोटो और इधर तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार का ये फोटो है। यानी कि ये दस नंबर राबड़ी आवास के बाहर का ये सीन है और यहाँ पर सभी लोग पोस्टर के तहत बधाई दे रहे हैं। लेकिन देखिए कि रातों रात गठबंधन जो है वो कैसे बदल जाता है। इसके अलावा और भी पोस्टर लगे हुए हैं। जब तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार एक साथ हुए तो कहना था कि हमारे जो पूर्वज हैं उनकी जो विरासत है हम किसी और को कैसे दे दें। और इस चीज़ में ये जो पोस्टर आप देख रहे हैं इसमें यही दर्शाया गया है कि बहुजन संगठनों का राष्ट्रीय समन्वय, यानी कि कोऑर्डिनेशन जो है नेशनल लेवल पर ये चीज़ दिखाया जा रहा है। यहाँ आपको बाबा साहब अंबेडकर दिखेंगे, रामास्वामी पेरियार हैं, कर्पूरी ठाकुर हैं, काशीराम हैं, जयप्रकाश नारायण हैं, राम मनोहर लोहिया हैं, महात्मा गांधी हैं, आ, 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 जो मंडल कमीशन के जो अध्यक्ष हैं बीपी मंडल हैं, बिरसा मुंडा हैं, ज्योतिबा फुले हैं, माता सावित्रीबाई फुले हैं, फातिमा शेख हैं और अबुल कलाम आज़ाद हैं। और नीचे में लालू प्रसाद यादव है और इस साइड जो है तेजस्वी यादव है। यानी कि जो कही जाती है कि जो मंडल की राजनीति है या जो पिछड़ों की राजनीति है उनके जनक ये माने जाते हैं, चाहे वो रामास्वामी पेरियार हो, जिनका सरकार जो है अभी तमिलनाडु में चल रहा है स्टालिन के नेतृत्व में। बाबा साहब अंबेडकर, काशीराम, बहुजन समाज पार्टी यानी कि मायावती लंबे अरसे तक सरकार में रही। राम मनोहर लोहिया, पंडित नेहरू को अकेला चुनौती देने वाले नेता थे और राम मनोहर लोहिया ने जो है पंडित नेहरू को भी कई बार जो है भाषणों में जो है वो परास्त किया था। बीच में महात्मा गांधी हैं, जिसको लेकर के नीतीश कुमार उनकी बातों को सुनते हैं और नीचे लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी यादव हैं। बीपी मंडल को भी आप याद कर लीजिए। पूरे देश में जो मंडल कमीशन जिसके तहत पिछड़ों को 27 परसेंट आरक्षण की बात हुई, उसके जनक माने जाते हैं। उन्नीस सौ नवासी में जब बीपी सिंह की सरकार थी तो उसमें ये इम्प्लीमेंट किया गया था। तो ये अब पूरी तरह से जो बहुजन नायक है उनके पोस्टर को भी दिखाया गया है। और तेजस्वी यादव ने जब नीतीश कुमार से अलग हुए तो उनका कहना था कि जो बहुजन विरासत है, जो हमारे जो आ, जो एक तरह से आइकॉन रहे हैं पिछड़ों के, उनकी विरासत हम किसी और को कैसे दे दे, ये तेजस्वी यादव का कहना था। फिलहाल जनता जंक्शन आप देख रहे हैं, आगे जो भी अपडेट होगा आपको बताते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।